चलिए स्टार्ट करते हैं। आज थोड़ा फिलोसॉफिकल टाइप की क्लास मैं रखना चाह रहा हूँ। एल वन को स्टार्ट करने से पहले एल वन का एक प्लांट मैं ले लूँगा आज। एक तो थोड़ा सा ये Dilution Potency के जो क्वेश्चन है ये भी कई सारे आ रहे हैं ग्रुप के लोगों से भी और कुछ बाहर से भी। ग्रुप के भी तीन चार लोगों के जब आए तो थोड़ा सा आ, मैं पाँच सात मिनट के टाइम लेके आप लोगों को ये क्लियर करता हूँ। देखो, किसी भी सब्सटेंस की एक वैल्यू होती है, ठीक है, खासकर उसके जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं उनकी एक वैल्यू होती है सॉल्यूशन में। हर एक सॉल्यूशन में पानी ऑलरेडी होता ही है पहले से ही। ये ये कहें कि हर एक सॉल्यूशन की अपनी एक विस्कोसिटी भी होती है। विस्कोसिटी मतलब एक तरीके से जो लिक्विड होता है उसके फ्लो को जो फोर्स अपोज करता है या जो कंपोनेंट अपोज करते हैं वो उसकी विस्कोसिटी भी है। लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं किसी सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन की, उसमें कितना कंसंट्रेशन है। मतलब आप जानते हैं कोई भी सॉल्यूशन एक लिक्विड से मिलके बनता है, प्लस उसमें कुछ डिसोल्व किया जाता है, सोलवेंट उसमें कोई डाला जाता है या सॉल्यूशन में सोलवेंट डाल के कोई कंपाउंड बनता है। तो उसी कंपाउंड की हम बात कर रहे हैं। उसकी एक कंसंट्रेशन होती है और उसका एक अपना रेशियो भी होता है कि उसमें इतना आ, एक पार्टिकल है और इतना दूसरा पार्टिकल है। एक पार्टिकल लिक्विड हो सकता है, दूसरा सॉलिड हो सकता है, या दूसरा भी लिक्विड हो सकता है, लेकिन इस तरीके से वो पार्टिकल के मिक्सचर की, हर एक मिक्सचर की अपनी एक कंसंट्रेशन होती है। जब उस कंसंट्रेशन को हम कम करते चले जाते हैं, जैसे एसिड होता है, एसिड तेजाब होता है जो, ठीक है, <clears throat> hydrochloric acid हो या एच एन ओ थ्री हो या H two S O four हो, सल्फ्यूरिक एसिड हो, ठीक है, या एसिटिक एसिड हो, कोई भी टाइप का एक एसिड है, उसकी अपनी एक कंसंट्रेशन होती है, ठीक है। फिर जब उसमें हम ऐड करते जाते हैं दूसरे सॉल्यूशन को, मोस्टली वाटर को ऐड करके उसकी कंसंट्रेशन को कम करते चले जाते हैं, तो वो डाइल्यूट होता चला जाता है। डाइल्यूट होने का मतलब ये है कि उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो कंपोनेंट हैं, जिनकी वजह से वो एसिड है, जिनकी वजह से वो आ, अपनी एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी रखता है, उसकी मॉलिक्यूलर डिस्टेंस जो है वो कम होती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है, और जो आ, उसकी कंसंट्रेशन है वो कम होती चली जाती है, वो डाइल्यूट होता चला जाता है। <clears throat> इसी को अगर एक किसी फिक्स रेशो में जाके फिक्स कर दिया जाए, किसी भी रेशो में जाके फिक्स कर दिया जाए, तो उसको हम कोई नाम दे सकते हैं। जैसे इतना पार्ट सॉल्यूशन और इतना पार्ट मेडिसिन, तो वो एक रेशो हो गया। जैसे वन नाइन, ठीक है, one ninety nine, one one ninety nine, one one nine ninety nine, ये सब क्या है, ये रेशियो है, ठीक है। तो यहाँ डाइल्यूशन का मतलब हो गया डाइल्यूट करना, किसी रेशियो में, किसी रेशियो में डाइल्यूट करना। अब रेशियो जैसे हम यहाँ पे यूज करते हैं, वन नाइन का रेशियो हो गया, ठीक है, और one ninety nine, one forty seven या फोर्टी नाइन या वन फिफ्टी का रेशियो हो गया, एक वन नाइन्टी नाइन का रेशियो हो गया, एक वन नाइन्टी नाइन का रेशियो हो गया मिलीसीमल, एक वन नाइन नाइन्टी नाइन, ठीक है, ऐसे रेशियो हो सकते हैं। एक हो गया वन और फिफ्टी थाउजेंड वाला जो रेशियो है, एक ये रेशियो हो गया। तो ऐसे आप इनको, मतलब हम एक रेशियो में इनको डाइल्यूट करते जा रहे हैं, वो डाइल्यूशन ही तो है, केवल वो डाइल्यूशन है, उसको हम केवल डाइल्यूशन बोल सकते हैं कि भाई ये डाइल्यूशन है। अब उसका नाम दे दिया, ये पहला डाइल्यूशन है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांच पांचवा। उस दिन भी मैंने बताया था कि इलेक्ट्रो होम्योपैथी जो वर्ल्ड है, जो इलेक्ट्रो होम्योपैथी जगत है, जो इलेक्ट्रो होम्योपैथी की फ्रेटर्निटी है, उनका ये मानना है कि हम एक तो वन नाइन का रेशो यूज करते हैं और एक वन फोर्टी सेवन का बस। हालांकि अब कुछ लोग वन नाइन्टी नाइन और आगे दूसरे रेशो पे भी काम कर रहे हैं, जो अच्छी बात है। वन नाइन का रेशो यूज करते हैं या वन फोर्टी सेवन का रेशो यूज करते हैं। वन नाइन के रेशो जब यूज करेंगे तो उसके जो डाइल्यूशन के नाम होंगे वो होंगे D one, D two, D three, D four, D five, D six, ठीक है। और जब वन फोर्टी सेवन से यूज करेंगे तो उसके फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, लेकिन ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड कब से होंगे? क्रूड मेडिसिन से जो बोला जाता है, जो फिलोसॉफी है, जो जितनी बुक्स ज्यादातर जो पुराने लिटरेचर हैं कि क्रूड सब्सटेंस से एक बार डाइल्यूट करके डी वन, दो बार डाइल्यूट करके डी टू, तीन बार डाइल्यूट करके डी थ्री बनेगा। और डी थ्री के बाद आप अगर उसको वन नाइन से एक डाइल्यूशन बनाते हैं तो वो डी फोर है, वन फोर्टी सेवन से एक डाइल्यूशन आगे तोड़ते हैं तो वो फर्स्ट डाइल्यूशन है। ये कंफ्यूजन बिल्कुल खत्म हो जाना चाहिए इस कंडीशन से, जो फिलोसॉफी है। हालांकि मेरा ये साइंटिफिकली मानना अलग है बिल्कुल, वो मैंने आपको पहले भी क्लास में बताया था।
कि रेशो कोई भी रहे, वो एक बार डाइल्यूट होगा तो पहला डाइल्यूशन है, दो बार डाइल्यूट होगा तो दूसरा डाइल्यूशन है। हाँ, नामकरण हम कुछ भी कर सकते हैं, जैसे होम्योपैथी में भी किया है। वन नाइन वाले रेशो को एक्स से डिनोट करते हैं और वन नाइन्टी नाइन वाले रेशो को वो सी से डिनोट करते हैं, सेंटीसिमल, डेसिमल और सेंटीसिमल। कई बार एक्स के बजाय डी से भी करते हैं। जैसे जो रेकवेग कंपनी है, डॉक्टर रेकवेग, उनके जो पेटेंट होते हैं उन पे मैक्सिमम जो है डी लिखा रहता है, एक्स नहीं लिखते वो, one X two X three X नहीं लिखते, वो डी ही लिखते हैं वन नाइन से डाइल्यूट करके। और एक अच्छी बात यह है कि हमारी तरह वो D three D four D two D one D two D three D four D five D six भी यूज करते हैं। इसलिए मुझे कई बार शक होता है कि वो बिल्कुल इलेक्ट्रोहोम्योपैथी तरीके से अपने पेटेंट बनाते हैं, इसलिए वो इतने असरदार हैं। सबसे ज्यादा असरदार पेटेंट अगर होम्योपैथी में किसी कंपनी के हैं वो तो डॉक्टर रेकवेग के ही हैं। उसका रीजन ये भी हो सकता है कि वो ऐसे डाइल्यूट किए जाते हैं वन नाइन के रेशियो से, और वो सारे डाइल्यूशन यूज करते हैं, ना कि फिक्स होने वाले जो डाइल्यूशन है वो। और लिखते भी उनको D one D two D three D four D five इस तरीके से ही है। खैर ये तो डाइल्यूट करने बात होगी, ये हो गया डाइल्यूशन। अब इसको जब हम थोड़ा फिजिकल केमिस्ट्री की तरफ लेके जाते हैं और जब इसको एक निश्चित जो है अनुपात में या निश्चित फोर्स के साथ में, एक डेफिनेट फोर्स के साथ में जब स्ट्रोक दिए जाते हैं, ठीक है, और वो कंटिन्यूअस स्ट्रोक दिए जाते हैं, एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद स्ट्रोक दिए जाते हैं, तो फिर वो जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन में वो सॉल्यूशन के जो पार्टिकल हैं जो एक्चुअली मेडिसिनल सब्सटेंस जिनमें नहीं है वो भी चार्ज हो जाते हैं, उन पे भी एक तरीके की वही चीजें आ जाती हैं जो मेडिसिन पे। एक्चुअली आप लोग अगर एक प्रिंसिपल पढ़ेंगे, अभी अभी गूगल में जाके भी आप देख लेंगे, चाहे वाटर मेमोरी के नाम से आया कि पानी की अपनी एक याददाश्त, एक मेमोरी होती है, वो और वही वही मेमोरी जो है एक तरीके से डायनामाइजेशन है आ, किसी भी सॉल्यूशन का। तो जब हम उसको स्ट्रोक दे देते हैं तब वो पोटेंसी बन जाता है, ठीक है, स्पेसिफिक टाइप की पोटेंसी, मतलब वो जो सॉल्यूशन है वो पोटेंटाइज होता है, हो जाता है। पोलराइज भी आप बोल सकते हैं उसे, हालांकि पोलराइज उतना अच्छा शब्द नहीं है, पोटेंसी ज़्यादा अच्छा शब्द है, ठीक है। तो एक स्पेसिफिक पावर उसमें आ जाती है जो उसकी डायनेमिक पावर होती है, डायनामाइजेशन के तरीके से जो उसमें आती है। लेकिन मेन चीज़ यह है कि क्या मान लो हम स्ट्रोक तो डी वन को भी देते हैं, डी टू को भी देते हैं, डी थ्री को भी देते हैं, उसके बाद हम डी फोर वन नाइन से मोस्टली ये बोलते हैं सभी लोग कि भाई वन नाइन वालों को स्ट्रोक दे दो, या आर एस से बना रहे हैं तो हमेशा स्ट्रोक दे दो।
या हम केवल आर एस से बना रहे हैं तभी स्ट्रोक देने की जरूरत है। पानी को कितना भी स्ट्रोक दे लें आप, वो उसके जो पार्टिकल है वो चार्ज नहीं होंगे। एक्चुअली ये सब बहुत कंफ्यूज करने वाली चीजें हैं। आप ये समझिए कि जब मोलिकुलर डिस्टेंस किसी लेवल पे जाएगी तभी उसके जो एटम है वो चार्ज होंगे। भाई मान लो आप डी फोर की बात करें या डी थ्री की बात करें या डी फाइव की बात करें, उसमें ऑलरेडी इतने पार्टिकल मेडिसिन के हैं कि वहां पे डायनामाइजेशन जैसी बात हम नहीं कर सकते हैं। बहुत छोटी क्वांटिटी ऑफ मेडिसिन से सॉल्यूशन को चार्ज किया जाता है। इसलिए ये बोला जाता है कि भाई डी टेन के बाद लगभग दस बार डाइल्यूट होने के बाद ही हम हमें पोटेंसी के बारे में सोचना चाहिए, या तब जाके ही जो सॉल्यूशन है वो पोटेंटाइज होता है जब उसमें मेडिसिनल पार्ट बहुत कम हो जाते हैं। ठीक है, वो वैसे ही है जैसे मान लो कोई एम्प्टी पाइप है, उसमें कोई आपने आ, कोई दाने डाल दिए या गेहूं के दाने डाल दिए वीट के, और वो बीस तीस पचास हैं, तो उनको जब हिलाएंगे तो उसमें कैसी एनर्जी आएगी, जो उसमें एक या दो दाना ही पड़ा होगा तो वो कैसी एनर्जी आएगी। वो सब साइंटिफिकली आप देखेंगे फिजिकल केमिस्ट्री के लेवल पे जाके तो सब क्लियर हो जाएगा कि वाकई जब सॉल्यूशन में मेडिसिनल पार्ट बहुत कम होता है तभी वो पोटेंटाइज होता है और तभी वो पोटेंटाइज उसको माना जाना चाहिए। तो इसलिए इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में भी बोलते हैं कि भाई डी टेन तक आपने इसको तोड़ दिया, उसके बाद फिर जो कुछ चल रहा है उसको हमें पोटेंसी बोलना चाहिए। फिर वन नाइन से डाइल्यूट कर रहे हैं तो आप वो मान लो तीसवीं तीसवें डाइल्यूशन को हम यूज कर रहे हैं, थर्टीएथ डाइल्यूशन को आपने यूज किया, तो जब आप वन नाइन से करेंगे तो आप उसको डी थर्टी बोल रहे हैं, लेकिन वो D D D D thirty जो है उसमें से तीन डाइल्यूशन ऐसे हैं जिनको हम यूज नहीं करते हैं, D one D two D three. उसके बाद आपने D four D five D six किया और डी थर्टी तक पहुंचा, यानी कि डी डी थर्टी में से आपने तीन को तीन डाइल्यूशन को माइनस करना पड़ेगा, ट्वेंटी सेवन्थ डाइल्यूशन है वो जिसे आप यूज कर रहे हैं। लेकिन डी थ्री के बाद जब आप first second third fourth fifth करके ऐसे थर्टीएथ पे जाते हैं तो उसमें तीन आप आ, उसमें ऐड करने पड़ेंगे आपको, क्योंकि वो तो डी थ्री के बाद बना हुआ है। वैसे तो ऑलरेडी वो वैसे तो ऑलरेडी वो बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड है, वन फोर्टी सेवन वो वन नाइन के मुकाबले ज़्यादा डाइल्यूटेड है, इसलिए डीप सीटेड जो डिजीज हैं जो गहराई में चली गई हैं, ठीक है, उनको ट्रीट करने के लिए वन फोर्टी सेवन। मैं तो ये बोलता हूँ, मैंने पहले भी बताया था आपको कि इन तीनों डाइल्यूशन को आप बना के रखिए, तीन डाइल्यूशन बना के रखिए, खासकर वन नाइन के तो आप जितने चाहें उतने बना लें, डी टेन तक भी बना के रख सकते हैं। अगर आप ड्रॉप ऑयल मेथड से करते हैं तो अलग चीज़ है, लेकिन वन फोर्टी सेवन के तीन डाइल्यूशन बना के रखो आप, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। या फर्स्ट बनाने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट आप डायरेक्ट ही बना सकते हो। जैसे थर्टी एम एल में लगभग बारह ड्रॉप डालने से, पॉइंट सिक्स एम एल डालने से वन फोर्टी सेवन का रेशियो का एग्जैक्ट फर्स्ट डाइल्यूशन बन जाता है, ठीक है।
और वन नाइन्टी नाइन का जो रेशियो जो जो डाइल्यूशन है, इसके तीन डाइल्यूशन जरूर बना के रखो आप। पहला डाइल्यूशन चाहे ना बनाए, पहला तो वही है, आप समझ ही जाएंगे, हंड्रेड एम एल में एक M L, ninety nine M L में एक एम एल मेडिसिन आप डाल देंगे, या थर्टी एम एल में point three M L medicine डाल देंगे, तो आपका जो है वन नाइन्टी नाइन के रेशियो का फर्स्ट डाइल्यूशन बन जाएगा। तो आप फर्स्ट डाइल्यूशन ना बनाए, सेकंड बना लो, थर्ड बना लो। ये क्या हो गया, ऐसी मान लो कोई, जैसे आप स्किन डिजीज वाला लेके आते हैं, स्किन डिजीज में हंड्रेड एम एल में चार मेडिसिन की एक एक ड्रॉप डाल दिया आपने, तो एक ड्रॉप का मतलब क्या है, एक ड्रॉप का मतलब है point two M L, point two M L hundred M L में डाल दी, तो क्या रेशो बन के निकला उसका, ठीक है, शायद ये लगभग ये वाला रेशो यहाँ तक रेशो चला जाता है उसका। तो ये अलग अलग रेशो हम लोग यूज कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम यूज नहीं करते। जो कोई ये भी बोलता है आपको कि होम्योपैथी में, इलेक्ट्रो होम्योपैथी में पॉजिटिव नेगेटिव कुछ नहीं है, होम्योपैथी में डाइल्यूशन कुछ नहीं है, ये सब बेकार की चीजें बाद में लाई गई हैं, लेकिन जब वो उनके आप लेक्चर सुने या उनसे बात करें, वो भी बताएंगे कि डी थ्री के बाद आप इस तरीके से यूज करिए बस। तो डी थ्री क्या है भाई, डी थ्री क्या है, what is D three? D three में डी को क्या बोल रहे हैं वो, डी थ्री को डाइल्यूशन बोल रहे हैं या डेसिमल बोल रहे हैं? अगर डेसिमल बोल रहे हैं तो वो भी एक स्केल है, और स्केल हमेशा डाइल्यूशन का होता है। और अगर डी का मतलब डाइल्यूशन है तो वो तो डाइल्यूशन है ही। तो जब क्रूड सब्सटेंस से आपने डी वन बनाया, डी टू बनाया, डी थ्री बनाया, तो वो भी तो डाइल्यूशन ही है ना। और जब आप आगे उसको बना रहे हैं, किसी भी तरीके से बना रहे हैं, कैसे भी डाइल्यूट करके बना रहे हैं, तो वो भी डाइल्यूशन ही है। तो ये साइंस है, इसको नकारा नहीं जा सकता है। पॉजिटिव निगेटिव डिजीज को आप अपने तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, वो अलग बात है। कोई बोलेगा कि ऑर्गन के हाइपो फंक्शन और हाइपर फंक्शन है, पॉजिटिव निगेटिव कुछ नहीं है, ठीक है, आप उसे आप छोड़ दें, लेकिन डाइल्यूशन को कभी नहीं नकार सकते हैं आप। अगर फिजिक्स को, फिजिकल केमिस्ट्री को आप इलेक्ट्रोहोम्योपैथी से बाहर करेंगे तो ये पैथी ही बाहर हो जाएगी, क्योंकि इसका बेस ही फिजिकल केमिस्ट्री है। फिजिकल केमिस्ट्री साइंस का वो पार्ट है जिसमें बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री तीनों सब्जेक्ट आते हैं, और वही इलेक्ट्रोहोम्योपैथी है। यहाँ केमिस्ट्री भी है, यहाँ फिजिक्स भी है, और बायोलॉजी तो है ही, बायोलॉजी तो हमेशा रहेगी। और बायोलॉजी में भी दोनों पार्ट है, इसमें बोटनी भी है क्योंकि प्लांट, केवल प्लांट को यूज किया गया है, और प्लांट की भी मेडिसिनल बोटेनिकल जो प्रॉपर्टी है वो यूज करी गई है। और हम ह्यूमन के कहाँ पे, ह्यूमन के ऑर्गन पे काम करती है, तो इसमें जूलॉजी भी है, इसमें बोटनी भी है, फिजिक्स भी है और केमिस्ट्री भी है। तो कहीं ना कहीं ये सब चीजें ध्यान रखनी होंगी कि डाइल्यूशन मतलब हम डाइल्यूट करते जा रहे हैं, फिर जब हम उसको डाउनवर्ड करके स्ट्रोक देते हैं कंटिन्यूअस एक रिदम के साथ में, तो वो पोटेंसी बनती है।
ठीक है, पोटेंसी तभी बनती है। लेकिन ये ध्यान रखना है जब मॉलिक्यूलर डिस्टेंस ठीक ठाक हो, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस हो, तभी वो जो सॉल्यूशन है पोटेंटाइज होता है। यानी कि मैं यही मान के चलता हूँ साइंस के अकॉर्डिंग भी कि लगभग दस बार डाइल्यूट होने के बाद फिर जब हम आगे निकलते हैं तब आप उसको पोटेंसी मान के चलिए। इसलिए सीधा ट्वेंटी नाइन, ठीक है, फिर नाइन्टी नाइन, फिर वन नाइन्टी नाइन, फिर फोर नाइन्टी नाइन, इस तरीके की बातें लोग करते हैं, क्योंकि रियल में, और ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मान लो वन नाइन्टी नाइन, मान लो टू हंड्रेड देना है किसी को तो वन नाइन्टी नाइन उसकी एक बैक पोटेंसी होगी, वन नाइन्टी एट भी बैक पोटेंसी होगी, वन नाइन्टी सेवन भी बैक पोटेंसी होगी, one ninety five, one ninety six, one ninety seven, one ninety eight, one ninety nine और two hundred, two hundred one, two hundred two, ये ये सब आगे की पोटेंसी होगी। लेकिन टू हंड्रेड से तीन चार पोटेंसी पहले सब बैक पोटेंसी तो है। जो पोटेंसी आप किसी पेशेंट को दे रहे हैं उस पेशेंट से ठीक एकदम पहली पोटेंसी या उससे पहली दो पोटेंसी या उससे पहली तीन पोटेंसी बैक पोटेंसी ही होती है। तो ये बैक बैक पोटेंसी पे भी बहुत क्वेश्चन आते हैं कि बैक पोटेंसी क्या है। तो बैक पोटेंसी यही है कि आप अगर आ, जैसे ये वन थाउजेंड potency यूज कर रहे हैं तो इससे पहले दो तीन पोटेंसी को आप बैक पोटेंसी ही बोलें। अभी पॉजिटिव निगेटिव की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पॉजिटिव निगेटिव वाला टॉपिक मैं किसी और दिन लूंगा। फिलहाल मुझे जो समझाना था उस पर आइए आप लोग। फिलहाल मैंने डाइल्यूशन और पोटेंसी की बात करी है कि डाइल्यूशन मतलब डाइल्यूट कर रहे हैं किसी भी लेवल पे कोई भी पोटेंसी पहले डाइल्यूशन बनेगी फिर वो पोटेंसी होगी, ध्यान रखना है। पहले डाइल्यूशन बनेगा फिर पोटेंसी बनेगी, ठीक है। पहले आटा बनेगा तभी उससे रोटी बनेगी या ब्रेड बनेगा या चिल्ला बनेगा या कुछ भी बनेगा। तो पहले डाइल्यूशन बनेगा, डाइल्यूशन के बाद पोटेंसी बनेगी जब आप उसे पोटेंटाइज करेंगे स्ट्रोक देके, ये ध्यान रखना है। किसी भी रेशियो में आप डाइल्यूट कर सकते हैं, रेशियो मैंने लिख दिए। सिंपली इतना समझ लो, डाइल्यूशन और पोटेंसी में अब कोई आ, जो है कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, dilution kya hai और पोटेंसी क्या है। अब मैं बात करता हूं वन थाउजेंड potency या डाइल्यूशन, ठीक है, इसको यूज कैसे करना है। कुछ लोगों को मैं देख रहा हूं ग्रुप में भी कि हर पेशेंट को वन थाउजेंड पकड़ा दे रहे हैं, ये लो और ले लो, यूज कर लो। वैसा बिल्कुल नहीं करना है। सबसे पहले ध्यान रखना इसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, इसकी फ्रिक्वेंसी होगी वीकली फोर्टनाइट मतलब पंद्रह दिन में एक बार या मंथली, ये ध्यान रखना है। वीकली भी बहुत कम केस में होगी, ठीक है। मैक्सिमम में पंद्रह दिन में एक बार या महीने में एक बार आप इसको यूज करें। वीकली मैं यहाँ से हटा ही देता हूँ, मैं बहुत कम यूज करता हूँ मैं खुद भी वन थाउजेंड को वीकली। फोर्टनाइट पंद्रह दिन में एक बार, दस दिन में, बारह दिन में, पंद्रह दिन में एक बार, आप फोर्टनाइट ही मान के चलिए उसको, या मंथली, ठीक है। महीने में दो बार, मैक्सिमम से मैक्सिमम महीने में तीन बार। ऐसे कुछ केस ऐसे हैं जिनमें आप कंटिन्यूस यूज कर सकते हैं, जैसे सोरियासिस हो गया, ठीक है, उसमें आप एस वन, ठीक है, when one, S five, L one, इन सारी मेडिसिन को जो रिक्वायरमेंट हो आपको, उनको आप कंटिन्यूस कुछ दिन तक यूज कर सकते हैं। ऐसे ही टिंगलिंग सेंसेशन हो गया, जैसे झुंझुनी झुंझुनाहट का जो केस होता है कि कहीं को कुछ लोगों को एंजाइनिया पेक्टोरिस में झुंझुनी हाथ से निकलती चलती है, या कहीं भी ऐसे चींटी चलने जैसी कंडीशन नजर आती है, वहां पे आप एफ वन के वन थाउजेंड को, एस वन के वन थाउजेंड को, ठीक है, और ए टू के वन थाउजेंड को ऐसे कुछ दिन तक चला सकते हैं, ठीक है, कुछ दिन तक, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, एक हफ्ता, दस दिन तक चला सकते हैं। एफ वन को भी आप एक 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 हफ्ते तक चला सकते हैं, दस दिन तक भी चला सकते हैं। और सोरासिस जैसे केस में, एक्जिमा जैसे केस में आप ज़्यादा दिन भी, पंद्रह दिन तक भी कंटिन्यू चला सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें फिर उसकी फ्रीक्वेंसी कम जरूर करनी है, एकदम से बंद नहीं करेंगे हायर पोटेंसी को। अगर आपने वो पाँच दिन से ज़्यादा चलाई है तो, पाँच दिन, चार दिन, पाँच दिन चलाई है तो आप एकदम से बंद कर सकते हैं। जैसे जैसे वो सिम्टम को मैनेज करेगी आप उसे रोक सकते हैं। हाँ स्वपन कुमार जी, रवि सर ने सही लिखा है कि मेडिसिनल प्रॉपर्टी नहीं होती है, ये नहीं बोलना है हमें। मेडिसिनल सब्सटेंस उसमें जीरो होता है, मतलब केमिकली मेडिसिनल के जो सब्सटेंसेस हैं, एक प्लांट के क्रूड में जो मेडिसिनल सब्सटेंस पाए जाते हैं, जिसमें प्लांट के न्यूट्रिएंट होते हैं, प्लांट के हार्मोन होते हैं, प्लांट के एंजाइम होते हैं और आ, बाकी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो ट्रेस करने से नहीं मिलेंगे। लेकिन उनकी जो प्रॉपर्टीज है, ठीक है, उनके जो गुण है वो सॉल्यूशन में आ जाएंगे, उसी को हम बोलते हैं कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज उसमें आ गई हैं। तो चलिए हम वन थाउजेंड की बात कर रहे थे। आप वन थाउजेंड potency और डाइल्यूशन ऐसे फ्रिक्वेंसी में आपको यूज करना है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं जिनको वन थाउजेंड में आपको यूज करना है और बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देती है। मैंने पहले ही बताया था फ्रिक्वेंटली आप यूज कर दिए टू हंड्रेड का भी, वन थाउजेंड का भी। टू हंड्रेड की वीडियो मैंने ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर बना के डाली हुई है, थर्टी की भी, टू हंड्रेड की, वहां से आप देख लेना। ये वन थाउजेंड वाली है जो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ।
सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम फैब्रिफिगो वन से, एफ वन से। एफ वन को आप ऐसे केस में यूज करिए वन थाउजेंड में, जैसे अभी मैंने आपको बताया टिंगलिंग सेंसेशन कहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है, और बहुत खतरनाक पेन है, दर्द है, बहुत हैवी दर्द है, जो जैसे भी चिकनगुनिया में भी लोगों को बहुत पेन देखने को मिल रहा है जो ठीक नहीं हो रहा है, चिकनगुनिया ठीक होने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, वहां पे आप एफ वन को यूज करिए, ठीक है। इसके अलावा मेंटल डिसऑर्डर्स में आप यूज कर सकते हैं एफ वन के वन थाउजेंड को, और एफ वन के वन थाउजेंड को आप पैरालिसिस के केस में, एकदम से हुए पैरालिसिस के केस में यूज करिए लगातार कुछ दिन तक। अब ये सब मैं जो अभी बता रहा हूँ वन थाउजेंड वाला, रवि सर आप अभी हैं क्लास में तो आप अच्छे से डॉक्यूमेंट करते हैं, आप सब अच्छे से इनको डॉक्यूमेंट करना। हाँ, डोज मैं बाद में बताऊंगा, चलो डोज भी मैं लिख देता हूँ। डोज आप सुनिए, फाइव टू टेन ग्लोब्यूल्स, क्योंकि हमें ये सब लिंगुअली मतलब एक तरीके से सेंट्रल नर्वस सिस्टम के थ्रू अंदर पहुंचाने हैं, तो कोशिश करिए वन से डे इस तरीके से आप इनको यूज करें। तो एफ वन को आप इस तरीके से यूज करेंगे। इसके अलावा मेनिया जैसे केसेस में पागलपन टाइप के दौरे जैसे पड़ने की कंडीशन होती है, या लेडीज में कई बार हिस्टीरिया जैसी आ, जो वो भी लगभग पागलपन के आसपास की चीज होती है, वैसे केस में आप एफ वन को वन थाउजेंड वन थाउजेंड में यूज करेंगे इसी तरीके से। अब बार बार बीच में मैसेज नहीं करेगा, डिस्ट्रैक्शन होता है, फिर टॉपिक पूरा नहीं हो पाता है। दूसरे नंबर की बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन आती है वन थाउजेंड में यूज होने वाली, वो है when one. When one को आप यूज करिए जितने भी हेरिडेटरी प्रॉब्लम है, ठीक है, ऑटो इम्यून डिजीज है। ऑटो इम्यून डिजीज में तो आप कंटिन्यूस कुछ दिन तक यूज कर सकते हैं, दस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन तक यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे विटिलिगो का केस हो गया या सोरियासिस जैसा केस हो गया, उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। इसके अलावा वार्ट्स में वन थाउजेंड को यूज कर सकते हैं आप, लगातार भी यूज कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें वार्ट्स के केस में तीन जो डोज हैं वो लगातार दे दें, dose one, dose two, dose three, चाहे एक ही दिन में दे दें, एक सुबह, एक दोपहर, एक शाम, या एक पहले दिन, एक दूसरे दिन, एक तीसरे दिन, ऐसे आप दे दें वेनेरियो वन को वार्ट्स वाली कंडीशन में। इसके अलावा जेनिटल ऑर्गन में किसी टाइप की ट्रांसमिटेड डिजीज होते हैं, जैसे एस टी डी होती है, उससे कोई प्रॉब्लम क्रिएट हुई है तो वहाँ पे भी आप वैन वन को यूज़ कर सकते हैं। या कोई भी ग्रोथ देखने को मिल रही है उसमें भी वैन वन वन थाउजेंड की एक डोज देके आप बाकी डिजीज को आगे स्टार्ट करें, या तीन डोज कंटिन्यूस देके आप स्टार्ट करें। दूसरे नंबर की जो इम्पोर्टेंट मेडिसिन है जो वन थाउजेंड में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है वो है S one, Scrofuloso one, S one. एक तो बहुत डीप सीटेड स्किन डिजीज हो गई, सभी टाइप के डीप सीटेड स्किन डिजीज में आप एस वन को यूज़ करिए। इसके अलावा पैरालिसिस की कंडीशन में आप यूज़ करिए, पैरालिसिस में तो कंटिन्यूस भी यूज़ कर सकते हैं आप। और लिम्फ नोड्स की स्वेलिंग में आप यूज़ करिए, एस वन और एल वन दोनों को यूज़ कर सकते हैं अल्टरनेट करके, या इकट्ठा भी दे सकते हैं एस वन एल वन को पंद्रह दिन में एक बार या दस दिन में एक बार, महीने में तीन बार आप इसको दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ वायरल जेनेटिक डिजीज होती हैं, और जैसे चेचक वगैरह जो होते हैं, इनके प्रिवेंटिव में भी आप एस वन के वन थाउजेंड को यूज़ कर सकते हैं, एक ग्लोबुल या दो ग्लोबुल बच्चों को देके जब कोई पेंडेमिक आता है उस कंडीशन में, वॉर वन के साथ देना है लेकिन। और दूसरा, जब कोई पेशेंट आपके पास आता है अलग अलग जगह की बहुत सारी मेडिसिन खाने के बाद में, तो उसको भी आप एस वन वन थाउजेंड की दो चार पाँच ग्लोब्यूल दे के वहीं क्लिनिक पे ही, और फिर अगले दिन से अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। तो नक्स वोमिका के इस टाइप के इफेक्ट की वजह से वो सारे कहीं ना कहीं एक तरीके से आ, जो पुरानी मेडिसिन की जो मेमोरीज थी वो सब वहाँ से हमने इरेज कर दी एक तरीके से। तो ये जो मैं बता रहा हूँ इन सभी कंडीशन में आपको इनका यूज करना है। S one one thousand, F one मैंने बता दिया आपको। माइक ऑफ कीजिए, एस के कौन है ये, माइक ऑफ कीजिए। इस तरीके से एस वन के वन थाउजेंड को आप यूज करिए। अब इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन आती है S five, Scrofuloso five. Scrofuloso five one thousand hair fall में यूज करिए आप, बाल झड़ने की कंडीशन में वन थाउजेंड की सिंगल डोज। हालांकि फाइव थाउजेंड भी मैंने यूज किया है, फाइव थाउजेंड भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है। प्रीमैच्योर ग्रे हेयर में भी, मीटिंग एंड हो जाएगी तो दोबारा कनेक्ट कर लेना उसको। प्रीमैच्योर ऑफ ग्रे हेयर में भी एस फाइव का वन थाउजेंड अच्छे रिजल्ट देता है। इसके अलावा बार बार स्टोन बनने की जो टेंडेंसी होती है उसमें भी एस फाइव के वन थाउजेंड को आप महीने में तीन या चार या तीन बार देके या चार बार देके और जो है कोर्स को एंड कर सकते हैं किडनी की पथरी निकलने के बाद में। स्क्रोफुलोसो फाइव वन थाउजेंड।
इसके बाद एस फाइव को ही मैंने बताया विटिलिगो में आप यूज़ करेंगे वन थाउजेंड को, और कंटिन्यूस लगातार दे सकते हैं कुछ दिन तक, या फिर लीवर में किसी को पेन होता हो किसी भी वजह से, फैटी लीवर की वजह से, किसी भी प्रॉब्लम की वजह से, उसको भी ये ठीक करता है। हालांकि एस टू भी अच्छा काम करता है, लेकिन एस टू जो है तब काम करेगा जब गोल ब्लेडर और लीवर दोनों में एक साथ प्रॉब्लम हो और उसकी वजह से लीवर में पेन देखने को मिले। एस टू पे आ रहा हूँ मैं इसके बाद। तो इस तरीके से हम एस फाइव को वन थाउजेंड में यूज करेंगे। इसके अलावा ऐसे सारे डिजीज जो एस फाइव की रेंज में आते हैं वो बहुत पुरानी है, उसमें भी आप एक दो dose S five one thousand की देके नेक्स्ट डे से अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। एस टू स्क्रोफुलोसो टू, मैंने अभी बताया लीवर पेन में, गोल ब्लेडर पेन में बहुत अच्छा काम करती है। और गोल ब्लेडर की जो स्टोन है उसकी टेंडेंसी भी कई बार कुछ लोगों को होती है, जैसे दो तीन एम एम का डिजोल्व हो गया उसके बाद फिर बन गया, या स्लज बार बार बनता रहे, उस कंडीशन में भी आप यूज कर रहे हैं। गैस्ट्राइटिस की बहुत अच्छी रेमेडी है एस टू का जो टू हंड्रेड वन थाउजेंड है। इसके अलावा शोल्डर ब्लेड में जो पेन होता है, चाहे लीवर की वजह से या कैसे भी, वहाँ पे भी एस टू वन थाउजेंड को आप मंथ में दो बार तीन बार देके चीज़ों को डिजोल्व करा सकते हैं। या फिर राइट साइडेड कोई भी एलिमेंट देखने को मिले तो राइट साइडेड किसी भी प्रॉब्लम के लिए मैंने आपको बताया, जो राइट साइड में आपको प्रॉब्लम नजर आती है पेन से रिलेटेड रहे खासकर, तो वहाँ पे आप एस टू का आ, जो वन थाउजेंड है वो आ, महीने में दो बार तीन बार यूज करेंगे, मंथ में टू थ्री टाइम्स, तो आपको जो आपकी जो भी आप प्रोटोकॉल सेलेक्ट करते हैं उसमें बहुत हेल्प आपको मिलेगी। एस ग्रुप में से बहुत अच्छे से यूज होने वाली हायर पोटेंसी की रेमेडी है। इसके अलावा आप चाहें तो एस थ्री का भी यूज़ कर सकते हैं, और जैसे एक्जिमा की बहुत बुरी कंडीशन है, ऊजिंग टाइप का एक्जिमा है जिसमें से पस निकलता है किसी के एक्जिमा में, तो वहाँ पे भी एस थ्री के वन थाउजेंड को आप वीकली दे सकते हैं, मंथली भी दे सकते हैं, मंथ में दो बार तीन बार चार बार भी दिया जा सकता है ऊजिंग वाली कंडीशन में। इसके अलावा एस ट्वेल्व को भी काफ़ी अच्छे से आप यूज़ कर सकते हैं। आ, मैं थोड़ा सा रेंडमली बता रहा हूँ क्योंकि मोस्ट ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ें मैं रख रहा हूँ पहले, ठीक है। एस ट्वेल्व के वन थाउजेंड को आप यूज़ कर सकते हैं, ग्लूकोमा में यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। और इसके अलावा किसी को आंखों में लगातार रेडनेस बनी रहती है और कंटिन्यूस आंखों से पानी चलता रहता है, इसकी वजह से हेडेक बहुत ज़्यादा रहता है, वहाँ पे भी आप इसके वन थाउजेंड को महीने में एक बार दो बार दे सकते हैं। डायबिटिक रेटिनोपैथी के पेशेंट को आप एस ट्वेल्व के वन थाउजेंड की एक दो ड्रॉप दे के ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। जो भी ट्रीटमेंट बनता है आपको लगता है उसको, तो वो ज़्यादा अच्छे से आप उसको जो है ट्रीट कर पाएंगे। इसके अलावा एल वन बहुत अच्छे से काम करता है वन थाउजेंड में। हालांकि एल वन को आप मिक्स करके भी दे सकते हैं। अगर मान लो जैसे ग्लैंडुलर प्रॉब्लम है, ग्लैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम नज़र आती है, तो आप एस वन के साथ एल वन को ऐड करके दे सकते हैं। और सोरासिस के केस में या विटिलिगो के केस में भी आप एस फाइव के साथ में एल वन को या एस वन के साथ में एल वन को ऐड करके दे सकते हैं। इस तरीके से ग्लैंडुलर ग्लैंडुलर जो ट्यूमर्स होते हैं उनको ये ठीक कर सकता है। प्रोस्टेट ग्लैंड के ट्यूमर को आप जो है एल वन के वन थाउजेंड की जो है एक दो ड्रॉप दे सकते हैं। क्रोनिक किसी को टोंसिलाइटिस रहे तो वहाँ पे भी आप एल वन के वन थाउजेंड को, मैं तो बोलूँगा दीजिए। क्रोनिक टोंसिलाइटिस के हर पेशेंट को आप एल वन का वन थाउजेंड महीने में दो बार, दो डोज फोर्टनाइट पे उसको, मतलब हर पंद्रह दिन पे दीजिए, बहुत अच्छे से काम करता है। साथ में अल्टरनेट करिए उसके जो आपको लगता है, जैसे रिक्वायरमेंट क्या सी थर्टीन की है या सी फाइव की है, सी ग्रुप से, ऐसे आप उसको वन थाउजेंड से ही अल्टरनेट करिए उसी दिन सेम डे पे। सुबह को आपने एल वन दिया, शाम को उसका अल्टरनेट करके सी फाइव या सी थर्टीन जैसे भी आपको लगता है, ठीक है। और बाकी सब मेडिसिन चलाते रहिए। ये कोशिश कर सकते हैं आप कि जिस दिन आपने हायर पोटेंसी दी है, हायर मेडिसिन दी है, उस दिन आप दूसरी मेडिसिन उस दिन पर्टिकुलर डे के लिए बंद कर सकते हैं। जरूरी नहीं है, लेकिन कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद एस टेन को यूज कर सकते हैं अल्सरेटिव कोलाइटिस में। एस टेन वन थाउजेंड को मंथ में एक ड्रॉप, दो ड्रॉप। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, डॉक्यूमेंट करके रख लेना सारी चीज़ें। एक दो ड्रॉप महीने की मैं बात कर रहा हूँ, <clears throat> वैसे रवि सर डालेंगे ग्रुप में बाद में। अल्सरेटिव कोलाइटिस की कंडीशन में आप जो है इसको यूज करिए। और कहीं इंटेस्टाइन से रिलेटेड पेन नजर आता है आपको, वहाँ पे आप एस टेन के वन थाउजेंड को यूज करिए, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको देगा। इसोफेगाइटिस जो होता है इसोफेगस में, ठीक है, बर्पिंग, बेल्चिंग, उसकी वजह से जो प्रॉब्लम हो रही है वहाँ पे भी महीने में एक ड्रॉप आप दीजिए। बाकी जो मेडिसिन आप चला रहे हैं वो चलाते रहिए, वहाँ पे ये अच्छे से काम करता है। और गैस्ट्राइटिस, ठीक है, हाइपर एसिडिटी के केस में आप यूज कर सकते हैं, एक या दो ड्रॉप महीने में दे सकते हैं। बाकी जो मेडिसिन आपकी चल रही है वो आप चलाते रहिए साथ में।
ऐसे ही आप किसी को लगातार चक्कर बने हुए हैं, उल्टियाँ लगातार, या नोजिया है, या वोमिटिंग सेंसेशन लगातार बना हुआ है, शरीर का बैलेंस सही से नहीं हो पा रहा है, बैलेंस में गड़बड़ देखने को मिल रही है, ठीक है, और बहुत क्रोनिक कंडीशन इस टाइप की नज़र आ रही है, चाहे वो कई बार सर्वाइकल वजह से भी होता है, तो वहाँ पे सी इलेवन के वन थाउजेंड को आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें सभी को कि ग्लोब्यूल में ही यूज़ करें। नहीं है तो ओरिजिनल भी दे सकते हैं पांच ड्रॉप, लेकिन सब लिंगुअली ही वो जाए जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके बाद हम वर वन पे हैं। वर वन भी अच्छी रेमेडी है, और वर वन को मैंने आपको बताया कोई पेंडेमिक फैला हुआ है, वहाँ पे आप वर वन की जो है महीने में एक बार किसी को एक डोज दे दें वायरल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए। पेट में कीड़े क्रोनिक कंडीशन में है, बार बार हो जाते हैं, टेंडेंसी है स्टमक वॉर्म्स की, तो वहाँ पे आप वन थाउजेंड से स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा क्रोनिक हेडेक है किसी को, डल हेडेक है जो ठीक नहीं होता है, वहाँ पे आप आ, इसको वन थाउजेंड को दे सकते हैं। कुछ दिन डेली भी दिया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है वर वन वन थाउजेंड को। नहीं तो आ, आप चाहें तो इसको, क्योंकि वर वन वन थाउजेंड की एक ड्रॉप देने से ही काफ़ी कुछ मैनेज हो जाता है। एक ड्रॉप का मतलब एक डोज देने से। उसके बाद फिर आ, जो है वीकली या टेन डेज या फोर्टनाइट, पंद्रह दिन में या मंथली आप उसको स्टार्ट कराइए, ठीक है। खासकर लेफ्ट साइडेड हेड की बहुत अच्छी रेमेडी है। बार बार कोलेस्ट्रॉल जिसको बढ़ जाता है ब्लड में, ब्लड कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उसको भी वर वन वन थाउजेंड देने से मंथली, महीने में एक बार, बाकी सब रेमेडी जो चलती हैं एल टू डी टेन में या जैसे भी, वो आप चलाते रहिए। अब होम्योपैथी का, और यहाँ पे एक बात आई मेरे, electro homeopathy का डिफरेंस यहीं पे देख लीजिए कि होम्योपैथी में मदर टिंचर देने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, और होता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो बहुत सारे लोगों का हमने भी किया है, अभी भी करते हैं, अभी भी दे देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और लेकिन इलेक्ट्रो होम्योपैथी में हम देखो दस बार डाइल्यूट करके डी टेन देने से कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड कम हो रहा है, समझ रहे हैं ना। वर वन में वही एलियम सटाइवम पड़ा हुआ है, लहसुन, जो वहां मदर टिंचर में दे रहे हैं। तो ये मेडिसिन प्रिपरेशन का, मेडिसिन देने का डिफरेंस है। ऐसा नहीं है कि दोनों एक ही हैं या सब कुछ, मैक्सिमम चीज़ें अलग ही हैं, मेडिसिन के काम करने का तरीका भी अलग ही है, ठीक है। और वर टू को भी साथ के साथ आप ले लें, जैसे बहुत सारे लोग आपके पास ऐसे आएंगे, बोलेंगे कि उनका टाइफाइड कभी ठीक ही नहीं होता है, या उनके पेट में दर्द कभी ठीक ही नहीं होता है, ऐसी प्रॉब्लम को आप वर टू से सोल्व करिए। वर टू की पंद्रह दिन में एक बार या आठ दिन में या दस दिन में एक बार आप जो भी ट्रीटमेंट साथ में उसके जो सिम्टम फिलहाल चल रहे हैं, फिलहाल बुखार है, है या नहीं है, उसके साथ आप ऐसे वन थाउजेंड को इंटरमिटेंटली उसके ट्रीटमेंट के साथ आप देते रहिए। वर वन और वर टू का मैंने आपको दोनों का बता दिया है। अब हम आ, और इम्पोर्टेंट रेमेडी है ए टू। ए टू बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है। हालांकि ए टू को बहुत ज़्यादा यूज़ करना ठीक नहीं रहता है, क्योंकि एक रेजिस्टेंस जो रेमेडी की होती है, खासकर हायर पोटेंसी की जो रेजिस्टेंस क्रिएट होती है वो ए टू की सबसे ज़्यादा होती है। मतलब ए टू सबसे जल्दी काम करना बंद करता है जब उसको लगातार हायर पोटेंसी में दिया जाता है, तो इसको बहुत इंटरमिटेंटली यूज जो है किया जाना चाहिए। लेकिन फिर भी आ, ऐसा पेन जो ठीक ना हो रहा हो, जैसे कैंसर का पेन हो गया, ऐसे में आप दे दीजिए उसको, बहुत भयानक दर्द किसी को देखने को मिलता है। ऐसे घाव, ऐसे वुंड्स हैं जो भर नहीं रहे हैं, ऐसा मसल पेन हो चाहे बोन पेन हो जो ठीक नहीं हो रहा है, वहां पे आप ए टू के वन थाउजेंड को स्टार्ट कीजिए। टू हंड्रेड को भी दे सकते हैं, टू हंड्रेड को तो आप डेली भी दे सकते हैं एक डोज। अगर फ्रिक्वेंट देने की रिक्वायरमेंट है तो ए टू का टू हंड्रेड दीजिए, वन थाउजेंड मत दीजिए। F one one thousand pain में लगातार दिया जा सकता है, लेकिन ए टू को आप इंटरमिटेंटली वीकली या फोर्टनाइट पे ही दीजिए या महीने में एक बार दीजिए। कैंसर के पेशेंट को आप दे सकते हैं कुछ दिन, चार पाँच दिन, बाकी टू हंड्रेड को लगातार फिर देते रहें। <clears throat> तो ऐसी प्रॉब्लम हो गई इन सब जगह जहाँ पे पस फॉर्मेट हो गया, पस ठीक नहीं हो रहा है, वहाँ सब जगह। इवन ड्राई पाइल्स में बहुत ज़्यादा पेन है, ठीक नहीं हो रहा है किसी भी कंडीशन में, तो भी वहाँ पे एक डोज ए टू के वन थाउजेंड की दे सकते हैं। बाकी जो ट्रीटमेंट चलना है वो आप वहाँ पे चलाते रहिए। ए वन के वन थाउजेंड में जैसे ब्लीडिंग का केस हो गया, वहाँ पे आप दीजिए, चाहे हेमरेज है, किसी भी टाइप का हेमरेज जो ठीक नहीं हो रहा है, ए वन वन थाउजेंड को आप एक दो डोज देके वहाँ पे, जैसे यूटेरिन हेमरेज है किसी को, यूटरस से ब्लीडिंग कंटिन्यूस नहीं रुक रही है, तो ए वन के वन थाउजेंड की दो ड्रॉप एक ही दिन में दे दीजिए आप, एक सुबह एक शाम को। साथ में बी को भी आप चला सकते हैं, या बी को अलग से फॉर्मूले में जो देना है उसमें दे दीजिए। ऐसे ही ब्रेन हेमरेज में भी ए वन वन थाउजेंड, मतलब जैसे F one S one one thousand को हम देते ही हैं ऐसे कंडीशन में, आप ए वन के वन थाउजेंड की भी जो है ड्रॉप, कई बार ऐसा होता है कि वहाँ से जो ब्लड है ब्रेन से के आर्टरी से वो रुकता नहीं है, चलता रहता है। उस कंडीशन में फिर जो ब्रेन में सूजन आ जाती है, प्रेशर बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाता है, फिर वो ऑपरेट करने की कंडीशन है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें जो है बन जाती हैं। उसमें A one one thousand bleeding को रोकने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प जो है वो करता है। बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट नहीं देना चाहिए, लेकिन एक दो डोज देने से चीज़ें मैनेज हो जाती हैं।
ऐसे ही ए थ्री को आप यूज़ कर सकते हैं खासकर हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए, क्योंकि हार्ट की रेमेडी है। हार्ट में पेन हो रहा है, एंजाइना पेन देखने को मिल रहा है, पैरों में जलन हो रही है, वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। पल्सेटिला ए थ्री में होता है तो कान में दर्द के लिए बहुत अच्छी जो प्लांट है पल्सेटिला, ठीक है। किसी भी कान में जो दर्द रहे, हालांकि एस वन भी ईयर पेन में अच्छा काम करती है, लेकिन थर्टी में देने से ज़्यादा अच्छा काम करती है। मान लो किसी को कान में दर्द हो रहा है, खासकर लेफ्ट साइड में हो रहा है, तो एस वन की थर्टी दीजिए आप, और बाकी जो रेमेडी देनी है आर ई के साथ या डब्ल्यू के साथ दे सकते हैं। और राइट ईयर में पेन है तो एस टू को दीजिए आप। ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, ईयर पेन की मैं बात कर रहा था थर्टी वाले की। खैर फिलहाल हम ए थ्री पे थे, तो इस इस तरीके से आप ए थ्री को यूज़ कर सकते हैं। बाकी आर्निका मोन्टाना को यूज़ करते हुए ए थ्री में हम जैसे किसी को ऐसी चोट लगी है जिससे ब्लीडिंग नहीं हो रही है, ठीक है, ऐसा कोई ट्रामा हो गया वहाँ पे, जैसे आ, पैर में मोच आने जैसी कंडीशन भी कई बार हो जाती है, वहाँ पे आप ए थ्री के वन थाउजेंड की एक दो तीन डोज यूज़ करेंगे तो वहाँ पे पेन भी जो है सबसाइड हो जाता है। हार्ट पेन की भी मैंने आपको बताया था कि हार्ट पेन पे भी ये बहुत अच्छे से काम करती है, बहुत अच्छी रेमेडी है हार्ट पेन की ये थ्री। ऐसे ही स्लास को भी यूज़ किया जा सकता है, स्लास वन थाउजेंड को, ठीक है। क्रोनिक जो पाइल्स की प्रॉब्लम है उसमें आप इंटरमिटेंटली दे सकते हैं, ठीक है। और कई बार स्लास जो है कॉन्स्टिपेशन की वजह से या गैस्ट्रिक की वजह से या पाइल्स की वजह से, इन प्रॉब्लम की वजह से भी हेडेक जो होता है, या ऐसे पेशेंट जिनको हेडेक होता है उनके साथ ये प्रॉब्लम है, वहाँ पे भी आप स्लास को, स्लास के वन थाउजेंड को यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे इफेक्ट स्लास जो है वहाँ पे अपने दिखाता है। इसके अलावा डिसेंट्री, डायरिया जैसी कंडीशन में भी आप थोड़ा निगेटिव में एक दो डोज देके इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इफेक्ट वहाँ पे एस टेन सी टेन का पड़ेगा उस कंडीशन में। स्लास की प्रॉपर्टी थोड़ी वहाँ पे अलग हो जाती है जो है डाइल्यूट होने के बाद में, लेकिन फिर भी पाइल्स के, ठीक है, हेमोरेड्स के केस में, इन केस में आप स्लास के वन थाउजेंड को जब ठीक नहीं हो रही है प्रॉब्लम या बहुत बुरी स्थिति में लेकर आए हैं, फोर्थ ग्रेड के पाइल्स आपको जो है पेशेंट के दिख रहे हैं, तो आप वहाँ पे इसके वन थाउजेंड की एक दो डोज दे के स्टार्ट करें। या प्रोलैप्स ऑफ एनस जो होता है, थर्ड डिग्री का प्रोलैप्स ऑफ एनस है किसी का, मैक्सिमम पार्ट एनस का बाहर निकलने की कंडीशन आती है, तो वहाँ पे भी आप एस वन के वन थाउजेंड की एक दो डोज दे के चीज़ों को जो स्टार्ट करें, कंटिन्यूस रखें वहाँ पे।
ऐसे ही एस सिक्स का भी यूज़ करते हैं, हालांकि एस सिक्स टू हंड्रेड तक ज़्यादा इंपॉर्टेंटली यूज़ होता है, लेकिन फिर भी एस सिक्स के वन थाउजेंड को भी आप यूज़ कर सकते हैं, किडनी फेलियर के लिए यूज़ कर सकते हैं। किडनी फेलियर के पेशेंट को एक दो डोज देने से एस सिक्स वन थाउजेंड की उसकी जो गति है फेल होने की वो एक तरीके से रुक जाती है। ऐसी बहुत सारी किडनी की रिलेटेड है, हाइड्रोनेफ्रोसिस बहुत ज़्यादा होने की कंडीशन में भी आप एक दो डोज दे के शुरू कर सकते हैं उसको। किडनी में सूजन जिसे हम बोल बोल सकते हैं, किडनी पेन में भी हम आप हम जो है एस सिक्स वन थाउजेंड की एक दो डोज को यूज़ किया जा सकता है। हालांकि एस फाइव भी काफ़ी इम्पोर्टेंट तरीके इम्पोर्टेंटली जो है किडनी पेन में काम कर सकता है, क्योंकि बर्बेरिस वल्गेरिस का इफेक्ट वहाँ इस टाइप के पेन पे रहता है। इसके बाद पेटोरल वन पी वन भी यूज़ होता है वन थाउजेंड में। हालांकि पी ग्रुप बहुत हायर पोटेंसी में बहुत ज़्यादा यूज़ होता नहीं है, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता बहुत हायर पोटेंसी में, लेकिन फिर भी यूज़ किया जा सकता है। जैसे पी वन को यूज़ किया जा सकता है, निमोनिया की कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं, प्लूरिसी की कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं, फेफड़ों में पानी भरने की कंडीशन में एक दो डोज दे के बाकी सारी चीज़ों को हम सबसाइड करके थ्रोट पेन में यूज़ कर सकते हैं पी वन को। ऐसे पी टू को यूज़ किया जा सकता है, जैसे लंग कैंसर में फाइब्रोसिस ऑफ जो लंग्स होता है उसमें आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। क्रोनिक, बहुत क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है किसी को, वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है एक या दो डोज। ये बहुत डीप एक्टिंग रेमेडी होती है, खासकर पी ग्रुप में भी पी टू हो गया, ठीक है, और पी फोर हो गया, तो इनको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। और लंग्स टी बी में आप यूज़ कर सकते हैं पेटोरल टू को, बहुत हायर वन थाउजेंड में ले जाके एक ड्रॉप दो ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब डोज, सॉरी, एक डोज दो डोज महीने में इनको यूज़ किया जा सकता है। बाकी जो फॉर्मूले हम सेलेक्ट करते हैं वो तो हम चलाएंगे ही। ऐसे ही पी थ्री है, पी थ्री छोटे बच्चों के निमोनिया में यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है। वन थाउजेंड की एक एक आध ग्लोब्यूल दिया जा सकता है पाँच साल से ऊपर का, पाँच से बारह के बीच में। बहुत छोटे बच्चों को वन थाउजेंड की देने से थोड़ा बचना चाहिए। ऐसे एस्थमा की कंडीशन है बच्चों को, उसमें यूज़ कर सकते हैं। वोपिंग कफ है, ठीक है, पर्टुसिस है जो लगातार सूखी खांसी होती है, ठीक है, पर्टुसिन पर्टुसिस एक इन्फेक्शन है, एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन ही है, उसकी वजह से ये होती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है सॉरी, लगातार सूखी खांसी, कुत्ता खांसी भी शायद उसी को बोलते हैं, तो वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं पी थ्री को। इसके अलावा पी फोर को भी इंटरमिटेंटली यूज़ किया जा सकता है, खासकर बहुत ज़्यादा जो बलगम बनने की कंडीशन होती है, पुटम बहुत ज़्यादा निकलता है, खासकर जो सीनियर सिटीजन्स हैं, पचपन साठ साल के आसपास की एज वाले, उससे ऊपर की एज वाले जो लोग हैं, उनको जो है आ, उसके तरीके से इनको यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा जैसे सी ग्रुप में मैंने आपको बताया अलग अलग तरीके से, तो जो रेमेडी जिस ऑर्गन की है उस ऑर्गन के कैंसर में आप वन थाउजेंड को यूज कर सकते हैं, किसी भी ऑर्गन की, खासकर हर एक रेमेडी सी ग्रुप में कहीं ना कहीं किसी ना किसी ऑर्गन पे काम करती ही है। तो इस तरीके से जैसे सी वन है वो, ठीक है, ओवेरियन की प्रॉब्लम, किसी भी टाइप का घाव है, सड़न है, कैंसर है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग देखने को मिल रही है, इन सभी जगह वो काम कर, करती है। वन थाउजेंड potency की मैंने बात की, या डाइल्यूशन जैसे भी आप उसको समझे। तो इस तरीके से अगर हम यूज़ करेंगे तो हमें काफ़ी अच्छे इफेक्ट जो है देखने को मिलेंगे। अब मैं तो बोलता हूँ इलेक्ट्रिसिटी को भी डाइल्यूट वन थाउजेंड में बहुत कम यूज़ करते हैं मैक्सिमम, बहुत सारे लोग तो यही बोलते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी को हम एज it use कर सक करते हैं, लेकिन हम तो उसको भी डाइल्यूट करके टू हंड्रेड में वन थाउजेंड में रखा हुआ है उनको यूज़ करते हैं। जैसे डब्ल्यू ई है, ये एकदम से किसी को कोई मेनिया टाइप की कंडीशन आ गई, बहुत बुरी स्थिति में, दिमागी स्थिति जो है उसकी बहुत ख़राब हो गई, तो डब्ल्यू ई को टू हंड्रेड या वन थाउजेंड जो भी आपको दे दीजिए, उसको काम करेगी वहाँ पे, क्योंकि टू हंड्रेड में वन थाउजेंड में जाने से उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। हम उसको नेगेटिव पॉजिटिव के तरीके से देखते ही नहीं है, हम ये देखते हैं फिर कि भैया न्यूरोलॉजिकल फंक्शन काम करेगी। और जैसे रेड इलेक्ट्रिसिटी है, किसी को जैसे सुन्नपन की मैंने बात करी, किसी का कोई पार्ट जो है उसमें नमनेस आ जाती है, बैठे बैठे बहुत जल्दी किसी का पैर सुन्न हो जाता है या सुन्न ही रहता है, ठीक है, नंब नंबनेस लगातार कंटिन्यू देखने को मिल रही है, तो एस वन को आर ई के साथ अल्टरनेट करके दीजिए आप टू हंड्रेड या वन थाउजेंड जो भी आपके पास आर ई ऐसी जो है नंबनेस को ठीक करने की बहुत अच्छी रेमेडी है रेड इलेक्ट्रिसिटी। और सबसे बड़ी आप बात मानिए कि टू हंड्रेड में वन थाउजेंड में red electricity high blood pressure वाले का ब्लड प्रेशर भी ठीक करती है, ठीक है, पेन को ठीक करती है, बहुत अच्छा पेन किलर हो जाता है। ऐसे ही वाई इलेक्ट्रिसिटी भी है, येलो इलेक्ट्रिसिटी भी डब्ल्यू की तरह पागलपन के दौरे ठीक करती है और ब्लड प्रेशर को भी कम करती है, पेट दर्द में आराम देती है, पेट में वोम्स की वजह से प्रॉब्लम हो उनकी वजह से आ, उनको प्रॉब्लम में रिलीव करती है। इसके अलावा जो वाइट टीथ निकलते हैं पीछे, अक्कल दांत जिनको बोलते हैं, उनके पेन में आराम करता है। डब्ल्यू ई का वन थाउजेंड भी, टू हंड्रेड भी, वाई का वन थाउजेंड भी, टू हंड्रेड भी। इतने थेरेपेटिक्स बता दिए मैंने आज आपको, एक पूरी बुक लिख सकते हैं आप, सीधे का सीधे पिक्यूलर सिस्टम होम्योपैथी की तरह, सिंगल सिंगल रेमेडी के।
ये सब यूज करिए, पेशेंट आते ही हैं सबके पास, क्या दिक्कत है? कुछ कोई किसी को नुकसान थोड़ा ही हो रहा है, कुछ भी नुकसान नहीं हो रहा है, आपका एक्सपीरियंस ही तो हो रहा है। देखो मेडिकल लाइन में कभी भी ट्रीटमेंट थोड़ा ही करते हैं, ये सीधा बोला जाता है प्रैक्टिस कर रहे हैं। प्रैक्टिस का मतलब ये है कि हम चीज़ों को कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट कर रहे हैं। अब एलोपैथी में प्रैक्टिस करने का मतलब है किसी को नुकसान भी पहुंचाया जाता है। भाई ये मेडिसिन आई है, इस मेडिसिन को दे के देखिए, इसकी प्रैक्टिस करिए, अस्सी लोगों में सफल हुई, बीस लोगों में एडवर्स इफेक्ट आए, ठीक है बीस को छोड़ दीजिए, अस्सी को काम करिए, चलाइए। हमारी मेडिसिन को भी आप प्रैक्टिस ही तो कर रहे हैं, यूज करो आप, क्या दिक्कत है? नुकसान तो किसी को हो नहीं रहा है। आपने सौ लोगों को दिया और आपने देखा कि इन इस पर्टिकुलर टाइप के साठ लोगों में आराम मिला, उसको डॉक्यूमेंट हो गया आपके पास कि बस बन गई। साठ छोड़िए, दस में ही पता चल जाएगा, तीन परसेंट में ही पता चल जाता है किसी भी रेमेडी का, तीन परसेंट में रिजल्ट मिल जाते हैं, तीन चौथे पे जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है, ठीक है। ऐसे ही सी फिफ्टीन है, सी फिफ्टीन को अपेंडिसाइटिस के पेन में यूज कर सकते हैं, एकदम से एक्यूट पेन किसी को हुआ है, हर्निया का पेन किसी को देखने को मिल रहा है, ठीक है, और स्टमक में पेन देखने को मिल रहा है, ऐसी गैस देखने को मिल रही है जो कंटिन्यूअस जो है इधर से उधर ट्रेवल कर रही है, कभी पेट से आंत की तरफ जाती है, कभी आंत से ऊपर डकार के रूप में निकलती है, या कई बार निकलती नहीं, वो सीधे माइंड में चली जाती है। ऐसी कंडीशन में आप सी फिफ्टीन का यूज़ कर सकते हैं, अच्छी रेमेडी है। सी सेवनटीन को आप यूज़ कर सकते हैं ब्लड जो ग्लूकोज लेवल है उसको मेंटेन करने में, ठीक है, और मतलब डायबिटीज़ जैसे केस में, या ऐसे लोग जिनका जो यूरिन जो है अनजाने में एक तरीके से इनकॉन्टिनेंस मतलब निकल जाता है, या बिस्तर में बच्चे वाले केस में भी आप एक दो डोज दे सकते हैं सी सेवनटीन की। बहुत ज़्यादा डोज देने की पैरवी नहीं कर रहा हूँ मैं, एक दो डोज। बाकी जो फॉर्मूले आपको बताए जा रहे हैं या जो आप खुद भी बनाते हैं या आप कहीं से पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, वो चलाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वन थाउजेंड टू हंड्रेड की प्रैक्टिस आप साथ में कंटिन्यूअस अपने करते रहिए, ये हमारे पास होने चाहिए। अब मैं पहले से ही बोलता हूँ कि आप बहुत, अब होम्योपैथी वालों के पास अगर कोई बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी नहीं करता है तो आप ये मान के चलिए कि सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस मेडिसिन तो आपके अपने पास रखेगा ही, वो थर्टी पोटेंसी में रखेगा। ऐसे ही उतनी ही सारी मेडिसिन को, लगभग उतनी मेडिसिन को वो टू हंड्रेड पोटेंसी में रखेगा। फिर उनमें से बीस तीस पचास मेडिसिन ऐसी होंगी, बीस तीस तो होंगी जिनको वो वन थाउजेंड में भी रखेगा। और ज़्यादा नहीं बोलूँगा, कोई भी होम्योपैथ प्रोफेशनल के पास जाएंगे आप, फिजिशियन के पास जाएंगे, उसके पास बीस तीस मदर टिंचर भी देखने को मिलेंगे जो कंटिन्यूस वो यूज करता है, कुछ बायोकेमिक भी देखने को मिलेंगे और कुछ पेटेंट भी देखने को मिलेंगे। तो ये पाँच सौ से छह सौ सात सौ बोतल तो उनके पास भी होती हैं। तो हम हमें कितनी रखनी है, हमारी एक किट थर्टी एट की है, उस थर्टी एट में से भी पाँच सात मेडिसिन ऐसी हैं जो आप आप चाहें तो आ, ना रखें, जैसे आ, रखना चाहें तो रख लें, नहीं तो नहीं भी रख सकते हैं। लेकिन अगर थर्टी एट भी मानेंगे आप तो एक डी थ्री की किट हो गई, डी थ्री से डी फोर ऑलरेडी बन जाता है। ड्रॉप वाइज मेथड में आप आराम से डी सिक्स तक बना सकते हैं, वो मैंने आपको बता ही दिया। एक डी टेन रख लो, मतलब डी थ्री हो गया, डी थ्री से डी सिक्स आप डायरेक्ट बना सकते हैं। एक डी टेन की किट हो गई आपके पास। थर्टी को भी चलो आप डायरेक्ट बना लो, जैसे मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो डी थ्री हो गया, डी टेन हो गया, एक टू हंड्रेड की होगी, एक वन थाउजेंड की होगी, बस। और क्या चाहिए? कितनी हुई? दो सौ सी सी भी नहीं हुई है। फिर पेटेंट आपको जो रखने रख लो, नहीं रखने ना रखो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यही बोल रहा हूँ पेटेंट रखो ही जरूरी है, लेकिन हाँ पेटेंट कहीं ना कहीं किसी आदमी का एक्सपीरियंस ही होते हैं, तो सहायता तो मिलती है उनसे। तो इस तरीके से आप यूज करिए हायर पोटेंसी का। ये जानबूझ के मैंने आ, हाँ बिल्कुल चला सकते हैं Ravi sir. S one numbness में S one F one R E तीनों को अल्टरनेट करके चला सकते हैं। आर ई को एक दिन दो दिन चला के बंद कर दो, एस वन को एक दो दिन चला के बंद कर दो, एफ वन को कंटिन्यूस दस बारह दिन तक चला सकते हैं नंबनेस के केस में। आप ये देखिए, अभी मैं मुश्किल से तीन या चार दिन पहली बात बता रहा हूँ, एक पेशेंट मेरे रिलेटिव में ही है, वो आ, वो उनको नंबनेस थी बहुत ज़्यादा लेफ्ट साइड में, मतलब पूरे लगभग पूरे लेफ्ट साइड में आप समझिए, ऊपर से लेके नीचे तक, यहाँ तक कि उनको ब्रेन वाले हिस्से में भी नमनेस महसूस दे रही थी। मुझे जो प्रोटोकॉल का सिलेक्शन लगा वो मैंने दिया, अपने पेटेंट में से मैंने बना के दिया, ई एच जो थ्री का फॉर्मुलेशन है, ई एच थ्री वाला, उसके साथ कुछ रेमेडी ऐड करके दी, थोड़ा बहुत पेन भी था। और एक मैंने एस टेन के साथ कॉम्बिनेशन दे दिया, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम थी, लेकिन नंबनेस को मैंने केवल एफ वन के लिए माइंड में रखा। मैंने सोचा बाकी सब बाद में दूंगा, पहले मैं पाँच दिन के लिए एफ वन का वन थाउजेंड दे देता हूँ। एफ वन के वन थाउजेंड का एक ड्राम मैंने बना के दिया, आठ दिन बाद सारी नंबनेस खत्म, केवल नी पेन बैक पेन बचा। उसमें तो टाइम लगेगा क्योंकि आ, कहीं ना कहीं वो डिस्क बल्जिंग की प्रॉब्लम मुझे लग रही है, एक्सरे में कराऊंगा, लेकिन पाँच दिन से भी पहले ही, लेकिन पाँच मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच दिन में पूरी numbness F one one thousand से बिल्कुल फिनिश। तो ये चीज़ें हैं जो ध्यान रखनी है, समझनी चाहिए हमें। और बस अभी इतना ही मैं रख रहा हूँ, हालांकि मुझे प्लांट अभी हो नहीं पाएगा अगर मैं कराऊंगा अभी तो, कल बस एल वन को कंप्लीट कर लेंगे हम।
एल वन को कंप्लीट करने के बाद फिर बाकी रेमेडीज जो बची हैं उनको, अब थोड़ी जो रेमेडी है वो थोड़ा जल्दी हो जाएंगी। एल वन भी जल्दी, वर वन when one में थोड़ा टाइम लगेगा, when one में बहुत सारे प्लांट्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी में भी थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन कुल मिला के अब दस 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 जनवरी ग्यारह जनवरी तक हमारा जो ये फर्स्ट पार्ट है बेसिक वाला ये कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आप ये समझिए कि मेरा मेरी जो क्लास है या हम लोगों का जो ग्रुप है electro homeopathy में, आप ये समझिए कि बेसिक क्लास होते होते तक आपको कम से कम कम से कम दो सौ से ढाई सौ ऐसे प्रोटोकॉल मैं बता चुका हूँ, अभी भी बता दिए मैंने, जो लगातार काम करते हैं, लगातार काम कर रहे हैं। आप डेली प्रैक्टिस में आप उनको यूज करिए और कर भी रहे हैं आप लोग। तो यहाँ बेसिक का मतलब भी एडवांस ही है, बेसिक सिर्फ कोर्स को बोल सकते हैं, बाकी मेथोडोलॉजी पूरी एडवांस है सारी। और बाकी अब डिजीज पर डिस्कस करेंगे हम आगे। डिजीज पर भी कोई बहुत बड़ी राम कहानी या ऐसी चीजें नहीं रखनी है कि जहाँ पे घुसने के बाद वापस आने का रास्ता ना मिले। डिजीज पे भी हमें ऐसे रखना है कि उसकी एनाटॉमिकल चीजें समझ में आ जाए, और सबसे बड़ी चीज़ है कि जो पैथोफिजियोलॉजी है वो समझ में आ जाए, बस वो समझ में आ रही है पैथोफिजियोलॉजी, और फिर आपका मेडिसिन का सिलेक्शन क्लियर हो जाएगा जो हमें चाहिए। तो बस अभी इतना ही रख रहे हैं, बाकी किसी को पूछना है तो बताइए।
सर नमस्कार।
नमस्कार सर।
सर बाकी रेमेडीज तो आपने बताई, ए पी पी के बारे में भी क्या यूज होता है?
हाँ सर, हो सकता है ए पी पी के बारे में, जैसे A P P one thousand headache में भी काम करता है, ठीक है। और किसी को बहुत ज़्यादा हाइपर पिगमेंटेशन है ना, अगर बहुत ज़्यादा मेलाज्मा जैसी कंडीशन है, तो वहाँ पे भी आप इसको फोर्टनाइट या मंथली ए पी पी के वन थाउजेंड को यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
इसके अलावा जो आ, कई बार फेस पे अगर किसी को ऐसे मार्क देखने को मिलते हैं जिनमें पेन होता है, पेन होना चाहिए, ऐसे मार्क्स हैं जिनमें पेन है, चाहे पिंपल भी रहे हैं, वहां पे भी आप यूज कर सकते हैं। और चेहरे पे किसी को ऐसे पिंपल होते हैं जिनमें जहाँ पे बहुत सारे छत्ते के रूप में निकल जाते हैं, ठीक है, ग्रुप ऑफ पिंपल्स निकल, वहां पे भी आप ए वन के वन थाउजेंड को आ, महीने में एक बार यूज कर सकते हैं।
हम्म।
सर एक्चुअली जैसे कई बार क्या है कि जैसे ना प्रोटोकॉल हमें समझ में आता है कि भाई मान लो जैसे एफ वन देना है, एस वन देना है, बट उसकी जैसे ना पोटेंसी सेट नहीं हो पाती है।
हाँ जी,
मान लो जैसे आपने थर्टी पहले टू हंड्रेड में दिया, लगा कि उससे आराम नहीं आया, फिर थाउजेंड में दिया, उसमें भी आराम नहीं आया।
हाँ जी,
तो क्या ऐसा ही पॉसिबल है कि हम एक ही दिन में, जैसे कई बार होम्योपैथिक में भी होता है कि जैसे थर्टी टू हंड्रेड या वन एम की डोज दे दें, जहां बॉडी एक्सेप्ट करेगी अपने आप को कर लेगी, नहीं तो छोड़ देगी उसको। क्या इसमें भी हो सकता है क्या ऐसे?
नहीं ऐसे नहीं हो सकता सर।
क्योंकि कई बार ना वो, हाँ बताइए।
आपको देखो मैक्सिमम चीज जैसे अ, हम डी सिक्स से शुरू कर रहे हैं, ठीक है, आपने देखा डी सिक्स से आराम नहीं लगा,
जी बिल्कुल।
तो आप डी सिक्स से आराम नहीं लगा तो आप एकदम ऊपर मत जाइए, आप डी फाइव दीजिए उसको,
ओके।
ठीक है। लेकिन अगर डी सिक्स देने से पेन बढ़ा, जैसे पेन वाले केस में पेन बढ़ गया, स्किन में तो हम डी सिक्स देते ही नहीं है, मैं तो बोलता हूँ डी टेन से नीचे जाओ मत स्किन पे तो। लेकिन मान लो पेन में दिया आपने, पेन बढ़ा, तो आप डी सिक्स को छोड़ दीजिए, डी टेन को भी छोड़ दीजिए, आप टू हंड्रेड की एक दो डोज दीजिए सीधी, ठीक है, टू हंड्रेड की एक दो डोज दीजिए, उसके बाद आप थर्टी को बीच में छोड़ दिए, फिर टेन पे आइए, फिर सिक्स पे आइए, फिर फाइव पे आइए।
हाँ एक्चुअली क्योंकि एक्चुअली ये ना, हाँ ये फार्मूला मेरे दिमाग में कहाँ से है, डॉक्टर रेवेक का एक कॉम्बिनेशन है, एटी नाइन है या कुछ ऐसे ही है, मुझे याद नहीं है। तो उसमें डी डी सिक्स नहीं डी टेन है या डी थर्टी, मतलब एक ही फार्मूले में एक ही पेटेंट में तीनों डोज दे रखी है एक ही मेडिसिन की।
ऐसे तो सर बहुत सारे फॉर्मुलेशन है।
कई बार
अब सुनिए मेरी बात, वो सर सब झूठ होता है। पेटेंट पे अगर कोई बिल्कुल पेटेंट पर कोई बिल्कुल सही बात लिख देगा ना तो वो उसकी नकल हो जाएगी फिर।
सिर्फ कंफ्यूज करने वाली बात है। हम्म, बात तो ठीक है।
पेटेंट के ये मैं भी बताता हूँ सर, मैं अपने पेटेंट पे फॉर्मूले लिख रहा हूँ जो डी थ्री बेस है, लेकिन मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं होंगे।
हम्म, हाँ जी,
हंड्रेड परसेंट होंगे तो सर फिर मैं मेरे बच्चे कहाँ से खाएंगे, ये बताइए आप।
सही बात, सही बात, सही बात।
हाँ, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ क्लास में ये हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा है। तो पेटेंट में बिल्कुल सही नहीं होता है, थोड़ा बहुत इधर उधर रहता ही है।
ठीक है सर, ठीक है सर, thank you.
बाकी इस पर मैं क्लास रखूंगा सर ना, जो ये चीज़ है ना कि हम डाइल्यूशन को जंप कैसे करें, इस पर मैं रखूंगा जल्दी क्लास।
सर
ठीक है सर, thank you.
सर नमस्कार।
जी सर नमस्कार।
अ, सर हंड्रेड potency मतलब सर वन एम एल वो डी थ्री हो जाएगा और नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तो वो हो जाएगा सर।
नहीं सर नहीं, नहीं नहीं, वो रेशो हो जाएगा। पोटेंसी तो उसको जंपिंग पोटेंसी ठीक तो है, लेकिन हजार पोटेंसी का मतलब यही है कि हजार बार डाइल्यूट किया गया है चीज़ों को, फार्मेसी से ही मिलेगी।
Okay sir.
नमस्कार सर।
जी सर नमस्कार।
हाँ सर, कोई क्रॉनिक बोन इंजरी में मैं C four two hundred daily two doses for five days ऐसे करके दे सकते हैं?
हाँ जी, हाँ सर बिल्कुल दे सकते हैं, बिल्कुल।
सी फोर।
ठीक है। किसी को हम देखा था रूटा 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 और सिम्फाइटम देने से अच्छा काम नहीं आता, इसीलिए सी फोर देने से अच्छा काम आ जाएगा ना।
सर एक बात पूछनी थी, जैसे
बिल्कुल आएगा सर, बिल्कुल आएगा।
Okay sir, thank you thank you thank you, बहुत अच्छा।
सर जैसे एक पुराना घाव है काफी, जैसे दो चार महीने तक उसको लगे भरने में, तो उसको वहां पर आपने बताया कि वन थाउजेंड की डोज हमको यूज करनी है, तो क्या लगातार हम ए पी पी को साथ में ले सकते हैं पंद्रह पंद्रह दिनों पर?
हाँ हाँ, नहीं, अगर घाव भर नहीं रहा है तो आप ए टू को दीजिए ए पी पी के बजाय ए टू,
अच्छा,
और इंटरमिटेंटली दीजिए उसको।
तो अल्टरनेट कभी अल्टरनेट कभी आठ दिन में ए पी पी, कभी आठ दिन बाद एटी टू ए टू का ऐसा कर सकते हैं?
हाँ, अगर ए पी पी की जरूरत लग रही है, वैसे ए पी पी की जरूरत वहां पड़ेगी नहीं, ए टू से ही काम हो जाएगा। बाकी जो फॉर्मूला बनता है लगभग गैंग्रीन वाला फॉर्मूला चलेगा वहां पे, और ए टू को महीने में एक बार या दो बार आप दे दीजिए वन थाउजेंड में।
अच्छा ठीक है, चलिए, okay sir, thank you.
Okay, देखिए कुछ भी कंफ्यूजन भ्रम नहीं रहना चाहिए। अब जो मैंने आज बताया वो क्लियर है?
Okay sir, thank you.
मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों से, क्लियर है ना? Dilution, Potency और वन थाउजेंड कैसे यूज करना है, ये क्लियर है?
Yes sir, clear.
ठीक है sir,
Sir, clear sir.
हाँ, बस इसमें डाउट नहीं रहना चाहिए। ऐसे ही हमारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए, क्रिस्टल क्लियर एकदम।
Sir ten thousand, hello sir, ten thousand का बारे में कोई डिस्कशन किया जाएगा कोई भी?
Two hundred को sir,
हाँ सर, टेन थाउजेंड एक्चुअली मैं भी अभी सात से आठ मेडिसिन ही यूज कर रहा हूँ, और उन सात से आठ मेडिसिन के बारे में मैं आपको जल्दी बताऊंगा, बल्कि मैं उनको बढ़ा रहा हूँ थोड़ा सा अगले एक दो महीने में, मतलब जनवरी तक जब सेकंड पार्ट चलेगा आप लोगों का, तो टेन टेन थाउजेंड का ठीक ठाक हो जाएगा मेरे पास एक क्लास लेने के लिए।
ओके सर, अच्छा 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 अच्छा, okay sir, thank you, good night,
two hundred two hundred को बी डी चला सकते हैं क्या? अभी जरूरत थी तो।
हाँ सर, कुछ कुछ दिन तक चला सकते हैं, बीड़ी चला सकते हैं कुछ दिन तक। चलिए ठीक है, फिर कल मिलते हैं। Good night.
good night sir, good night.
Okay, good night.
Good night sir.
good night.
Good night sir.
Good night.